नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे भाई गल्फ देशों के बारे में। जी हाँ भाई, गल्फ देशों में जॉब से रिलेटेड बता दूं, इंडिया की अगर बात करें तो एवरेज अगर देखा जाए तो एक करोड़ के समथिंग लोग कोरोना से पहले सभी देशों में रहते थे। Dubai, Qatar, Muscat, Bahrain, Kuwait, जी हाँ, इन कंट्रीज़ में छः कंट्री की अगर बात करें तो लगभग तीस हज़ार के करीब भाई इराक में भी थे। अगर आपको नहीं पता तो बता दूं, इंडियन लगभग तीस हज़ार वर्कर थे तब कोरोना की फर्स्ट लहर आई थी। अगर बात करें तो मई जून दो हज़ार बीस की अगर बात करें तो अभी तो भाई कितने पता नहीं है, लगभग तो आ गए, ये तो श्योर है। और इन देशों में आने वाले समय में क्या स्थिति है जॉब से रिलेटेड, कोरोना से पहले इन देशों में जॉब से रिलेटेड क्या स्थिति थी, आपको भी सावधानी बरत लेनी चाहिए अगर मेरी अगर समझ में बात अगर आपको आती है तो। जी हाँ, और ख़ास तौर से मैं उन लोगों की बात करूंगा जो ब्लू कॉलर जॉब में हैं, उनको लगता है दुबई, कतर, मस्कत, बहरीन छः कंट्रीज ऐसी हैं जिसमें हम अपना पेट पाल लेंगे। जी हाँ, अच्छी बात है, आज तक पालते आए भी हैं, आगे भी आप पालते रहेंगे, no doubt. Blue collar job ठीक है, अच्छी बात है, आपको जॉब समय पे मिलता रहेगा। इन कंट्रीज़ में आगे आने वाले समय पे क्या स्थिति होने वाली है जॉब से रिलेटेड, अभी तक कितने लोग बेरोजगार हो गए जो इंडिया वहाँ से छुट्टी आए थे लेकिन वापस नहीं जा, जा सके, हम डिटेल से पूरी बात करेंगे भाई। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए, चैनल जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको गल्फ देशों से रिलेटेड नई नई अपडेट मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। जी हाँ भाई, देखिए छः कंट्री आप सबको पता है। दुबई में कोरोना से पहले पैंतीस लाख से प्लस लोग इंडियन रहते थे। जी हाँ, सऊदी की अगर बात करें तो छब्बीस लाख से प्लस लोग कहाँ सऊदी में रहते थे। कितने हो गए? साठ लाख तो दो देशों में बन गए। जी हाँ, उसके बाद में पंद्रह लाख के करीब इंडियन लोग कुवैत में भी थे, आठ लाख के करीब बहरीन में भी थे, ओमान में भी थे और कतर में भी बहुत सारे लोग थे, पंद्रह लाख दस बारह लाख के करीब। यानी एक करोड़ से ये आंकड़ा अगर मोटा मोटा देखा जाए तो ऊपर जा रहा था। जी हाँ, ठीक है भाई, आप अपने अपने स्तर पे जैसी जैसी जिसकी कैपेसिटी है उनकी आप जॉब से एलिजिबल हैं, आप जॉब अपना कर रहे थे। कोरोना के बाद में आपको नहीं लगता कि माहौल पूरा चेंज हो गया है? जी हाँ, आपको यकीन मानिए इंडिया से बीस लाख का आंकड़ा तो मेरे पास है जो इंडियन लोग, उसमें बीस में से बारह से तेरह लाख तो सिर्फ केरला साइड के बंदे हैं भाई, वो दुबई छोड़ के केरला आए थे। जी हाँ, बाकी इंडिया पूरा पकड़ लो, बीस लाख से ऊपर लोग जो दुबई छोड़ के मजबूरी में उनको वापस आना पड़ा। और उनमें से आप वापस कितने गए भाई, वापस दो साल में कितने चले गए आप सबको पता है, आप जो वीडियो देख रहे हैं सबको पता है। सऊदी की भी यही स्थिति है। सऊदी में बता दूं अभी दो जून एक साल के अंदर लगभग पाँच से छः लाख जो लोग जो जो छोड़ चुके थे, ये तो एक नॉर्मल आंकड़ा है। बाकी जून से जून की बात करें तो बाकी और भी बहुत सारा टाइम बचता है, तो दस लाख से ऊपर लोग तो लोग सऊदी से छुट्टी आए थे, वापस नहीं गए। आप सबको पता है सऊदी की कितनी सख्ताई बरती गई, तो आप समझ सकते हैं भाई कितने बंदे हो गए वहाँ पे। उसके बाद में कुवैत की बात कर लेते हैं। कुवैत के लाखों लोग जो बेरोजगार हो गए, बहुत सारे लोग इंडिया छुट्टी आए थे, वापस नहीं जा सके कुवैत में आज तक बेचारे आप लोग यहीं धक्के खा रहे हो, आप सबको पता है। ओमान की स्थिति देख लो, बहरीन की देख लो, कतर की देख लो। कतर में फिर भी कुछ हद तक ठीक था, बाकी वीज़ा एक्सपायर हो गए, वो नहीं जा सके। यानी आप मोटा मोटी अगर माने तो चालीस लाख अगर एवरेज देखा जाए तो इन छः कंट्रियों में चालीस लाख इंडियन लोग, जहां तक मैं मेरी पर्सनल राय दूं, छुट्टी वगैरह आए, जिनके वीज़ा कैंसिल हो गए, छुट्टी कैंसिल हो गई, जिनके इंडिया में वीज़ा आए पड़े थे वो कैंसिल हो गए और वो यहीं के यहीं स्टिक होके रह गए। जी हाँ, ये स्थिति है भाई गल्फ देशों की। अभी तो कोरोना के मामले में देखिए, कोरोना के बाद में हर देश की सोच में चेंजिंग हुई है, बदलाव हुआ है हर चीज़ में, आप समझ सकते हैं। अगर बात करें सऊदी की, कुवैत की, तो उन्होंने भी भाई एक सिस्टम स्टार्ट कर दिया है। आप यकीन मानिए, इंडिया के अगर एवरेज अगर देखा जाए तो लगभग साल का अगर एवरेज देखा जाए तो छः लाख करोड़ रुपए इंडिया में आते हैं। आप समझ सकते हैं छः लाख करोड़ रुपए विदेशी करेंसी इंडिया में आती है भाई। आप समझ सकते हैं भाई, विदेशी लोग, आप विदेश से हैं, करोड़ों रुपए गल्फ देशों से इंडिया में आते हैं। और आजकल भाई सब लोग सियाने हो गए हैं। सऊदी सरकार देख लो, कुवैत सरकार देख लो, पहले वाली नहीं है। अभी वो लोग भी पढ़ पढ़ लिख रहे हैं, वो भी चाहते हैं कि हम जॉब करें, क्योंकि चेंज हो रहा है। और कोरोना काल एक ऐसा काल आया कि सबको घर बिठा दिया और उनको लगा कि यार नहीं, बाहर निकल के हमें भी कुछ करना चाहिए। आप देख लो ना, सऊदीकरण, सऊदीकरण का मतलब क्या होता है? निजीकरण बोल दो, सऊदीकरण बोल दो। जो बड़े बड़े अच्छे अच्छे पद पे थे, जिनकी सैलरी दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार दराम थी, वहाँ पे सब सऊदी के लोकल लोगों को बिठा दिया गया है। सऊदी में औरतें जॉब करना एक तरह से गलत माना जाता था। देखो आप जगह जगह सऊदी औरतें आपको वहाँ पे जॉब करती हुई मिल जाएंगी, ऐसा हो रहा है ना बहुत सारी। अब आप समझ सकते हैं कि जहाँ पे सऊदीकरण हुआ है वो नुकसान किसका हुआ है? आप लोगों का, जो लोग सऊदी में जाके जॉब कर रहे थे उनका नुकसान हुआ है। कुवैत की स्थिति देख लो, सेम कुवैत की स्थिति है। और दुबई का देख लो भाई, दुबई में जॉब कोरोना की वजह से चले गए। हर देश की ये स्थिति है, यानी लाखों जॉब यानी इन देशों में से निकल गए। और इन कहने का मतलब ये है कि आपको अब सावधानी रखने की ज़रूरत है। हाँ, लेबर कैटेगरी के जो वर्कर हैं वहाँ तो सऊदी वाले और वो दुबई वाले से काम नहीं करेंगे, नहीं उनके बच्चे करेंगे। गधा मजदूरी जिनको बोलते हैं ना, वो तो आप लोगों को जॉब वहाँ पे मिल जाएगा हज़ार बारह सौ के दराम में, उनके लिए तो ठीक है मुझे जहाँ तक लग रहा है। बाकी जो ब्लू कॉलर की जॉब की अलावा अगर बात करें वाइट कॉलर जॉब या फिर जो अच्छा प्रोफेशन है, उनके लिए दिक्कत हो सकती है भाई। आप ये लगे कि यार हाँ ठीक है सऊदी चले जाएंगे, कुवैत चले जाएंगे, दुबई चले जाएंगे, तो कहने का मतलब है अब वो बात नहीं रही जो कोरोना मार्च दो हज़ार बीस से पहले थी। अब टाइम बदला, समय बदला, लोगों की सोच बदली, सरकार बदली, उनकी भी थिंकिंग बदल गई, सोच बदल गई। वो भी ये चाहते हैं कि भाई हमारा पैसा देश से बाहर क्यों जाए, हमारे लोग बेरोजगार हैं, दूसरे देश यहाँ पे आके पैसा लेके अपने इंडिया अपने अपने देश चले जाते हैं। इससे बढ़िया है कि सरकार ऐसा कोई कानून बनाए, ऐसा कुछ करे कि वहीं के लोगों को जॉब दे, पैसा वहीं का वहीं उसी देश में पैसा रहे। समझ रहे हो बात को? तो आप ब्लू कॉलर को अलावा अगर वाइट कॉलर वाले जॉब वालों के लिए बहुत चांसेस अभी कम मिलेंगे जॉब से रिलेटेड। तो मैं कहने का मतलब शॉर्ट में बता दूं, इंडिया अगर आप इंडिया से वहाँ जा रहे हैं, अच्छी बात है, जाओ जॉब करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको यहाँ पर भी अवसर तलाशने की सख्त ज़रूरत है। पिछले महीने में इंडिया में बारह लाख लोगों को जॉब मिला है, इंडिया के अंदर बारह लाख लोगों को। जी हाँ, तो उम्मीद आप करें यहीं कि भाई इंडिया में जो आपने डिग्री ली है अच्छा है, ठीक है, इंडिया में आप सेटल होने की कोशिश करें। और आजकल एक माहौल और भी देखा जा रहा है कि गल्फ की बजाय लोग यूरोपियन कंट्रियों में, पश्चिम कंट्रियों की तरफ मूव करने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी पत्थर सौ जने मारते हैं, लगते लगता आधा आधे का भी नहीं लगता है, जीरो पॉइंट जीरो का लगता है। हज़ार पत्थर मारते हैं उसमें दो चार बंदों के वीज़ा लग जाते हैं, वो अलग बात है। बाकी यूरोप कंट्रियों के चक्कर में तो अपना टाइम और पैसा ख़राब करना है। कोशिश करें कि आप इंडिया में आपके पास डिग्री है, डिप्लोमा है, एक्सपीरियंस है, तो इसी को यहीं को इसी को यहीं पे इस्तेमाल करने की कोशिश करें। दुबई में, सऊदी, कुवैत में हो सकता है दो चार पाँच साल आप काम कर लेंगे, आना पड़ेगा इंडिया में। तो इससे बढ़िया कि आप यहीं से सेटल हो जाओ ताकि आप लॉन्ग टाइम तक, लाइफ टाइम तक यहीं पे रह के आप अच्छा पैसा कमा सको। बस ये अपडेट देना था साथियों। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद।